नमस्कार, HomeSciencejunction यूट्यूब चैनल पर आप सभी का स्वागत है। मेरा नाम है निखिल और percentage कर रहे थे। आज percentage टॉपिक की लास्ट क्लास रहेगी आपके लिए जो इंपॉर्टेंट है। इस क्लास में हम करेंगे प्रीवियस ईयर के क्वेश्चन, जो पुराने वर्षों में क्वेश्चन पूछे गए हैं उनको आज हम सॉल्व करेंगे। जो भी अभी तक हमने सीखा है आप देखेंगे प्रीवियस ईयर में लगभग वैसे ही क्वेश्चन आए हैं, थोड़ा बहुत चेंजेस होते हैं जो उन्हीं को हम आज सॉल्व करेंगे। तो चलते हैं पहले क्वेश्चन पर। ये 2023 में आपके DSSSB के एग्जाम में प्रश्न पूछा गया है। प्रश्न है, एक नगर की जनसंख्या इतनी है, यदि प्रतिवर्ष 8% की दर से बढ़ती है तो दो वर्ष बाद में जनसंख्या क्या होगी? The population of a town is 789640. If it increases at a rate of 8% per annum, then what is the population after 2 years? दो वर्ष बाद में जनसंख्या क्या होगी? देखो, हमने एक बात सीखी थी इसके पहले वाले पार्ट में भी और उसके पहले भी, स्टार्टिंग से एक बात सीख रहे हैं सीख रहे हैं कि जब कोई चीज़ बढ़ रही है, उसका नंबर बढ़ रहा है कि percentage में चेंज हो रहा है, तो वो हंड्रेड से चेंज हो रही है, या तो हंड्रेड से कम हो रही है तो कम माइनस में कर देंगे उतना ही, अगर वो प्लस हो रही है, इंक्रीज हो रही है, बढ़ रही है तो उसको जोड़ देंगे। जैसे हंड्रेड से एट हो गया तो हंड्रेड एट हुआ होगा। एट परसेंट इंक्रीज का मतलब है हंड्रेड से हंड्रेड एट हो जाना। हंड्रेड क्यों ले रहे हैं? क्योंकि percentage में हंड्रेड को सॉल्व करना आसान है, क्योंकि percentage हंड्रेड के रेस्पेक्ट में निकाली जाती है। अब उसने पूछा है कि दो वर्ष बाद में जनसंख्या, आप अगर देखो समझो इस बात को तो बहुत साधारण सा सिंपल सा प्रश्न है, है कि नहीं है? जैसा हमने सीखा है वैसा ही हमारा प्रश्न भी है। देखो जनसंख्या है कितनी, seven eight nine six one two three four. अब इस चीज पर ध्यान देना और सॉल्व करना और आंसर लिख देना, मेरे से पहले आपका जवाब आ जाना चाहिए। वो कह रहा है कि एक वर्ष बाद जनसंख्या क्या होगी। उसने तो पूछा दो वर्ष बाद है, पर टुकड़ों में सॉल्व करें तो समझे इस बात को। एक वर्ष बाद जनसंख्या कितनी हो जाएगी? अगर अभी इतनी है, मतलब कितनी है, हंड्रेड परसेंट है, नंबर्स में इतनी है, और इन जनरल बात करें तो हंड्रेड परसेंट है, मल्टीप्लाई बाय कितना, एक सौ आठ। एक सौ आठ क्यों? क्योंकि जनसंख्या बढ़कर हो गई अब एक सौ आठ परसेंट। इसका एक सौ आठ निकालो बेटा, कैसे निकालेंगे? वन जीरो एट से मल्टीप्लाई डिवाइड बाई हंड्रेड। ये जो जनसंख्या आई है आपकी, ये आई है आपकी एक वर्ष के बाद में। एक वर्ष बाद अगर पूछा होता तो हम सीधा बता देते, इसको सॉल्व करके जो भी आंसर होता हम निकाल लेंगे। अब उसने कहा है दो वर्ष बाद, तो दो वर्ष बाद कहा है तो भैया एक वर्ष बाद जनसंख्या तो ये आई है, तो सेकंड वर्ष में फिर से यही होगा। अब ये हंड्रेड परसेंट हो गया आपका, एक सौ आठ तो था, एक सौ आठ इस वैल्यू का था। अगर आप इसको सॉल्व करोगे तो कोई नंबर मिलेगा, वो हंड्रेड परसेंट होगा कि एक वर्ष बाद इतनी जनसंख्या हो गई है। अब उसका फिर से क्या हो जाएगा, एक सौ आठ परसेंट हो जाएगा। कितना हो जाएगा बेटा, एक सौ आठ परसेंट।
ऐसे निकाल देंगे, सॉल्व करेंगे, आंसर आ जाएगा। जो भी आपका होगा वो आंसर आ जाएगा। देखो एक दो तीन चार, एक दो तीन चार, चार जीरो कटे, मल्टीप्लाई कर लो, आपको आंसर मिल जाएगा। जैसे seven eight nine six multiply by one zero eight into one zero eight, solve करेंगे, आंसर आ जाएगा। अब बात ये होती है कि भाई इसको सॉल्व करना थोड़ा सा डिफिकल्ट है, है कि नहीं है? अगर आप देखिए तो यहाँ पर सॉल्व करना कंपेरेटिवली थोड़ा सा डिफिकल्ट है। अब इसको सॉल्व कर लेंगे कैसे, आप यूनिट डिजिट से भी देखें, आपको पूरे सॉल्व करने की जरूरत नहीं है। यहाँ देखो, अगर आप देखें आठ अट्ठे चौंसठ, अगर इन दोनों की मल्टीप्लाई करें, सिर्फ इन दो नंबर की, तो कैसे करेंगे, एक शॉर्ट ट्रिक भी होती है। आठ अट्ठे चौंसठ अगर आप यहाँ पर लिख दें, और ये दो डिजिट है ना, 108 और 108, 116, ये वैल्यू आपकी आ जाती है। ये मैंने लिख दी है, कैसे आएगी आप देख लेना। इस नंबर को कैलकुलेट करो, सेवन एट नाइन सिक्स मल्टीप्लाई करेंगे आंसर। यूनिट डिजिट की बात करें तो क्या आएगा, चार छंग चौबीस, यानी ये वाले आपके आंसर नहीं हो सकते। ये वाली कैलकुलेशन कैसे की है वो भी अभी बताता हूँ। अभी आप पॉइंट समझना मेरा, मैं क्या कह रहा हूँ। हम यूनिट डिजिट से दो क्वेश्चन, दो नंबर को हम एलिमिनेट कर देते हैं, हटा देते हैं, जो हमारा टाइम बचाता है। कई बार क्या है, कितने परसेंट, कितनी निगेटिव मार्किंग है आपके एग्जाम में, फिफ्टी परसेंट, ट्वेंटी फाइव परसेंट की निगेटिव मार्किंग है। इसका मतलब है कि चार क्वेश्चन जो आपके गलत हैं उनके बेसिस पे अगर चार क्वेश्चन गलत करते हो तो एक जो सही वाला है वो भी आपका हट जाएगा। अगर आप जल्दबाजी में हैं, मान लीजिए स्पीडली आपको क्वेश्चन करने पड़ रहे हैं, दो ऑप्शन जैसे ही आपने एलिमिनेट करे, ये दिमाग में भी कर सकते थे कि 108 गुणा 108 होगा, आठ अट्ठे चौंसठ, चार छंग चौबीस, यूनिट डिजिट पर चार आएगा। इतनी देर में आप इन दोनों में से कोई भी एक आंसर लगा लेते। पर चूंकि अभी हम प्रैक्टिस कर रहे हैं तो आप इसको सॉल्व करेंगे, सॉल्व मल्टीप्लाई करेंगे तो आपको, सॉरी ये और ये वाला ये हट जाएंगे, आपका आंसर क्या हो जाएगा, आपका ये आपका आंसर आ जाएगा नौ सौ बीस अट्ठानवे नौ सौ चवालीस। अब देखो एक बात देखो, मैंने एक मल्टीप्लाई करी 108 की 108 से मल्टीप्लाई, सौ के आसपास वाले नंबर के लिए हम ये अप्लाई करते हैं। वैसे बहुत सारी चीज़ें हैं कि 50 के आसपास वाले के लिए भी अप्लाई कर, कर लेते हैं, लेकिन थोड़े थोड़े से चेंज के बाद, क्योंकि ये आया है अभी यूज़ हुआ तो है इसलिए मैं बता देता हूँ। जैसे कोई संख्या है, अगर हम उसकी मल्टीप्लाई करते हैं, मान ली मान लीजिए 102 की मल्टीप्लाई मैं कर देता हूँ, 102 से ही मल्टीप्लाई करते हैं, तो हम क्या करेंगे बेटा, इस दो की जितना भी 100 से एक्स्ट्रा है, 100 से ये प्लस दो एक्स्ट्रा है और ये भी प्लस दो एक्स्ट्रा है, इन दोनों की मल्टीप्लाई करो, लिख दो चार, दो डिजिट में लिखेंगे, चार को जैसे लिखते हैं जीरो चार है ना, यूनिट डिजिट और टेंथ डिजिट, इकाई का स्थान और दसवां स्थान ये लिख देंगे। अब इस 102 में ये दो जोड़ दीजिए, आप लिख दीजिए 104 जीरो चार। थोड़ा बहुत समझ में आया होगा, दूसरा एग्जाम्पल देता हूँ आपको। अब मैं यहाँ पे नंबर चेंज भी कर दूंगा तो कुछ खास फर्क नहीं पड़ेगा। सपोज करिए मुझे मल्टीप्लाई करनी है 103 गुणा 105 की, सपोज करिए, ठीक है। ये 103 कितना जाता है 100 से, प्लस तीन ज़्यादा है, 105 कितना ज़्यादा है, प्लस पाँच ज़्यादा है, तो हम क्या लिखेंगे, तीन पंजे पंद्रह, दो डिजिट आ गई, हमें जीरो लगाने की जरूरत नहीं रही। अब 103 में या तो 100 ये वाला 5 जोड़ दीजिए या फिर इस वाले 105 में 3, एक ही बात है। 103 में 5 जोड़ेंगे कितना आ जाएगा बेटा, 108 15। तो ये शॉर्ट ट्रिक भी हैं जो कि आपके काम को कई बार आसान बनाती हैं, जिससे हम तेज़ी से क्वेश्चंस कर पाते हैं, ठीक है। बहुत सारी चीज़ें इस तरह की आएंगी जब हम percentage सिंप्लीफिकेशन, जो सब सिंप्लीफिकेशन वाला पार्ट करेंगे तो इन सब चीज़ों को भी कवर कर रहे होंगे, ठीक है। चलिए बढ़ते हैं अगले प्रश्न पर। यदि ए का वेतन बी के वेतन से 17% अधिक है तो बी का वेतन ए के वेतन से कितने प्रतिशत कम है। अभी हमने लास्ट क्लास में ही ऐसा क्वेश्चन सेम लगभग ऐसा क्वेश्चन, बस percentage के नंबर थोड़े से अलग थे, वो किया था। ये भी 2023 का प्रश्न है, आसान प्रश्न है, देखिएगा करिएगा। ए का वेतन बी के वेतन से, मैंने बताया था से जो शब्द है इंपॉर्टेंट है। अगर बी का वेतन आप एज्यूम कर लें कि बेटा 100 है तो ए का वेतन कितना होगा, क्योंकि ए का वेतन बी के वेतन से 17% अधिक है, तो ए ज़्यादा है ना, कितना ज़्यादा है, 70% एक्स्ट्रा है, 17%, तो यहाँ पर कितना हो जाएगा, 117 हो जाएगा। अगर बी 100 है तो ए 117 होगा, कंफर्म। अब उसने पूछा क्या है, बी का वेतन ए के वेतन से, पहले तुलना थी बी के वेतन से, जिसको जिससे तुलना होती है उसको आप हर बनाते हो, डिनोमिनेटर बनाते हो, कंपैरिजन उस चीज से करते हो। यहाँ देखो ए के वेतन से कितने प्रतिशत कम है। अब ए के वेतन से तुलना करनी है तो नीचे क्या रखोगे आप, 117। कितना कम है 117 से 100, आप बताओगे जी 17 कम है, और मल्टीप्लाई बाई 100, ठीक है, हो गया 117, 17 बटे 117 गुणा 100। सोल्व कर लेंगे जो भी वैल्यू आपकी आएगी, 1700 भाग 117, सत्रह ही घन 117 में ये हो गया तीन, छः में से एक गया बचा पाँच, छः, पाँच सौ तीस हो गया। सत्रह से कितने, एक सौ सत्रह से लगभग कितनी बजाएगा, ग्यारह चौक चवालीस, ग्यारह पंजे ग्यारह हो जाएगा, चार बार देखो इसको, चार सत्ते अट्ठाईस का आठ हासिल दो, चार एकन चार और दो छः, चार एकन चार हो गए, यहाँ पर बचेगा दो, यहाँ पर बारह में से छः गए छः, सिक्सटी टू हुआ। यहाँ पर पॉइंट लगा देंगे, जीरो बढ़ा लेंगे, पांच बार ये चला जाएगा, 14.5 समथिंग, यानी 14 से बड़ी वैल्यू, 14 से बड़ी वैल्यू कौन सी दिख रही है, ऑप्शन ए में, ऑप्शन ए आपका सही आंसर हो जाएगा। एक बार फिर से रिपीट करता हूं, ध्यान देना, कैलकुलेशन है जितनी स्ट्रोंग होगी उतना ही जल्दी आप एग्जाम में कर पाओगे, और मुद्दा यही है, क्वेश्चन आसान ही आएंगे, तो आप देख ही रहे हैं क्वेश्चन आसान ही है, मुद्दा ये है कि आप कितनी जल्दी सॉल्व कर रहे हैं, ठीक है। ए का वेतन बी के वेतन से 17% अधिक है, मान लो बी का वेतन वेतन अगर 100 था तो ए का वेतन 17% अधिक यानी कि 117 होगा।
अब क्वेश्चन में उल्टा पूछा है कि बी का वेतन ए के वेतन से कितना कम है। बी का वेतन ए के वेतन से ए का कितना है 117, कम कितना है बेटा 17, percentage में पूछा है गुणा सौ, सिर्फ कैलकुलेशन बचती है, आसानी से आप कर लेंगे। चलिए अगले प्रश्न पर बढ़ते हैं। In a test consisting of 150 questions, a candidate correctly answers 60% of the uh, of the first 90 questions. What percentage of the remaining questions does he need to answer correctly so that he has uh, 64% of the questions answered correctly in the test? मतलब 150 प्रश्नों की एक परीक्षा में एक उम्मीदवार पहले 90 प्रश्नों में से 60 प्रश्नों का सही 60% प्रश्नों का सही उत्तर देता है। उसे शेष प्रश्नों में से कितने प्रतिशत का सही उत्तर देने की आवश्यकता है ताकि वह परीक्षा में चौंसठ परसेंट प्रश्नों का सही उत्तर दे सके। एक क्वेश्चन ऐसा भी हमने शायद लास्ट लास्ट क्लास में इस तरह का प्रश्न भी समझा था कि क्या हम करते हैं इस तरह के प्रश्न को। देखो ये जो क्वेश्चन है सिंपल percentage में दिया गया है, लेकिन ये जब आप पढ़ते हैं मिक्सचर एंड एलिगेशन उसमें भी आप ये इस तरह का क्वेश्चन देख लेते हैं, उससे भी ये सॉल्व हो जाता है। एवरेज वाला जो चैप्टर पढ़ते हैं उससे भी इस तरह का प्रश्न सॉल्व हो जाता है, ठीक है। तो फिलहाल अभी हम कर रहे हैं percentage से, तो उसी से सॉल्व करेंगे। चलिए करिएगा, जो दिया गया है प्रश्न को पढ़ो और समझो। क्या कह रहा है बेटा, 150 प्रश्नों की एक परीक्षा है, क्वेश्चन कितने 150, नंबर कितने लेके आने भैया चौंसठ परसेंट। मान के चलो आपको एग्जाम में भी ऐसा ही है, 200 होते हैं ना आपके में, कोई बात नहीं 150 मानो, अगर होते तो वो कह रहा है जी चौंसठ परसेंट अगर आपके नंबर आएंगे तो सिलेक्शन हो जाएगा, यानी कि 150 में से चौंसठ परसेंट प्रश्नों के आंसर आपको सही देने पड़ेंगे। निगेटिव मार्किंग का कोई प्रावधान नहीं है क्योंकि दे नहीं रखा, जो दे नहीं रखा प्रश्न में उसको हम एज्यूम भी नहीं करेंगे। 150 का चौंसठ परसेंट यानी इतने क्वेश्चन जो भी सही कर देगा विद्यार्थी उसका सिलेक्शन हो जाएगा। सॉल्व करते हैं इसको, जीरो से जीरो गया, पाँच तिया पंद्रह, पाँच दूनी दस, दो से काटेंगे बत्तीस, और बत्तीस तिया कितना होता है बेटा छियानवे। कहने का मतलब है चौंसठ परसेंट मतलब कि छियानवे प्रश्नों के उत्तर सही दिए जाने चाहिए। इस चीज़ के लिए उसे पास होने के लिए शेष प्रश्नों में से चौंसठ परसेंट जो प्रश्न सही करने के लिए यानी छियानवे प्रश्नों का सही जवाब देने के लिए, उत्तर देने के लिए। कितने कर चुका है, 150 नंबर का पेपर है, दो पार्ट में बटा हुआ है, इस तरह से समझो आप, एक में 90 क्वेश्चन और एक में 60, जैसे आपका दो पार्ट में बटा हुआ होता है, लेकिन आपके में दोनों में सौ सौ आ रहे हैं, वो एक अलग बात, ठीक है। इन 90 प्रश्नों में से उसने 60% का सही उत्तर दे दिया। 90 का 60% निकालो, 90 गुणा साठ बटे सौ, दो जीरो से दो जीरो चले गए, नौ छंग चौवन, यानी इन नब्बे प्रश्नों में से वो केवल चौवन प्रश्न क्या कर पाया, सही कर पाया। इन नब्बे में से कितने सही हुए बेटा, चौवन प्रश्न सही ना। करने कितने हैं टोटल उसको, छियानवे, यानी शेष कितने बचे, छियानवे माइनस के चौवन, ठीक, दो पाँच और चार, यानी बयालीस प्रश्न। अगर इन साठ में से वो बयालीस प्रश्न और कर देगा तो उसका काम बन जाएगा। फिर से समझो इतनी बात, उसे टोटल चौंसठ परसेंट क्वेश्चन सही करने थे, ठीक है। अब चौंसठ परसेंट, डेढ़ सौ के चौंसठ परसेंट होते हैं छियानवे, यानी छियानवे अगर प्रश्न वो सही कर लेगा तो उसका काम बन जाएगा। एक सौ पचास में से नब्बे प्रश्नों के वो उत्तर दे चुका है, जिनमें साठ परसेंट उसने प्रश्न सही किए हैं, बाकी चालीस गलत किए होंगे। तो नब्बे में से साठ परसेंट यानी कि चौवन प्रश्न सही। टोटल सही करना चाहता है छियानवे, तो यानी कि बयालीस प्रश्न भी उसको और सही, बयालीस करने हैं कितने से, इन साठ में से बयालीस प्रश्न और सही करने हैं। उसने पूछा है कितने परसेंट, कितने प्रतिशत का सही उत्तर देने की और आवश्यकता। इन साठ में से बयालीस का सही उत्तर देना है, इसमें से साठ में से साठ की तुलना में बयालीस सही होने चाहिए। percentage निकाल दो, आपको आंसर मिल जाएगा। जीरो से जीरो गया, छह सत्ते बयालीस, सात गुणा दस कितना हो गया बेटा, सत्तर परसेंट का आंसर आ गया ऑप्शन सी। समझ पाए होंगे। चलिए बढ़ते हैं अगले प्रश्न पर। यश एक का एक महीने का खर्च पंद्रह हजार है और उसकी बचत मासिक खर्च का बीस परसेंट है। यदि उसकी मासिक औसत आ, मासिक आय पंद्रह परसेंट बढ़ जाती है और मासिक बचत पाँच परसेंट बढ़ जाती है तो उसका मासिक व्यय में शुद्ध वृद्धि क्या है। इंग्लिश में पढ़ते हैं। Yash expenditure for a month is fifteen thousand and his saving are twenty percent of the monthly expenditure. If his monthly income is increases by fifteen percent and monthly saving increases by fifteen percent, then what is the net increase in his monthly expenditure? ठीक है, उसका मासिक व्यय में शुद्ध वृद्धि क्या है। थोड़ा सा लेंथी क्वेश्चन है, दो हज़ार तेईस का ही प्रश्न है, देखना आप। एक महीने का खर्चा कितना है, इतना, और बचत कितनी है, बीस परसेंट। बेटा जो सैलरी होती है, सैलरी या फिर इनकम, इसको या तो सैलरी बोल लीजिए यहाँ पर या फिर इनकम बोल लीजिए। ये क्या होता है, जितना खर्च है, जितना एक्सपेंडिचर है और जितनी सेविंग है, ये होता है। समझ रहे हो ना, जितना खर्चा हो गया। मंथली सैलरी का पता कैसे करते हैं कि भाई पैसे आए पचास हज़ार रुपये, बीस हज़ार रुपये खर्च हो गए, तीस हज़ार बच गए, या तीस हज़ार खर्च हो गए, बीस हज़ार बच गए, दोनों को जोड़ दो तो सेविंग जो इनकम है वो बन जाती है। ठीक है, अब वो कह रहा है कि महीने का खर्चा उसका पंद्रह हज़ार रुपये।
ठीक है, और उसकी बचत जो खर्च है उसका बीस परसेंट है। ये कितना है एक्सपेंडिचर इसका, पंद्रह हजार है, ठीक है, और उसकी जो सेविंग है उसकी बचत है मासिक खर्च का बीस परसेंट, यानी इस पंद्रह हजार का बीस परसेंट है, पंद्रह हजार का बीस परसेंट है। इतनी क्या है उसकी सेविंग है। देखो कितनी सेविंग आई, पंद्रह दूनी तीस, तीन हजार रुपये उसकी सेविंग आई। पंद्रह हजार खर्चा, तीन हजार सेविंग है उसकी, यानी जो उसकी इनकम है वो कितनी हो गई, पंद्रह हजार। ये यहाँ पे आ जाएगा, नीचे लिख देते हैं इसको, ठीक है, पंद्रह हजार प्लस ये वाली वैल्यू हटा देते हैं फिलहाल, तीन हजार, ठीक है। तो कितनी हो गई उसका जो इनकम है वो हो गई आपकी अट्ठारह हजार। ये क्या है, इसकी इनकम आई, मतलब अट्ठारह हजार रुपये महीना उसकी यश की सैलरी है। अब इसके बाद में पूछा क्या गया है, इस अट्ठारह हजार सैलरी में कुछ चेंजेस हुए हैं, उसकी मासिक आय पंद्रह परसेंट बढ़ गई है। जो उसकी मासिक आय है इनकम, ये इनकम पंद्रह परसेंट बढ़ा दो, यानी एक अट्ठारह हजार से कितनी हो जाएगी, चेंजेस के बाद में दूसरे कलर से मैं लिख देता हूँ, आसानी रहेगी आपको समझने में। उसकी जो नई इनकम है वो कितनी हो गई, ये बढ़ गई एक सौ पंद्रह परसेंट तक, मतलब एक सौ पंद्रह परसेंट हो गई पंद्रह परसेंट बढ़ने के बाद में, सौ परसेंट से बढ़ के एक सौ पंद्रह परसेंट जब पंद्रह परसेंट बढ़ी, दो जीरो से दो जीरो चले गए, एक सौ पंद्रह से जीरो आ, कितना हो जाएगा, अट्ठारह पंजे नब्बे, हासिल नौ, अट्ठारह का अट्ठारह नौ सत्ताईस का सात, हासिल दो, अट्ठारह का अट्ठारह और दो और बीस, बीस हज़ार सात सौ रुपये उसकी इनकम हो गई, ठीक है। आय कितनी होने लगी, बीस हज़ार सात सौ, कब, जबकि पंद्रह परसेंट, अट्ठारह की इससे एक सौ पंद्रह से आपने मल्टीप्लाई कर दी, ठीक है। अब और क्या कह रहे हैं, मासिक बचत पाँच परसेंट बढ़ गई, जो बचत थी हर महीने जो बचा रहा था वो पाँच परसेंट और बचाने लग गया। पहले तीन हज़ार रुपये बचा रहा था, अब कितना बचाएगा भैया, तीन हज़ार गुना एक सौ पाँच, अब पहले से पाँच परसेंट ज़्यादा बचा रहा है, बचा रहा है कि नहीं, दो जीरो से दो जीरो गए, एक सौ पाँच जीरो जीरो, एक सौ पाँच दिया कितना होता है, तीन सौ पंद्रह। अब तीन हज़ार एक सौ पचास रुपये बचाने लग गया। अब ये तीन हज़ार एक सौ पचास रुपये जो बचाए हैं उसने, ये सेविंग आ गई उसकी नई वाली सेविंग, ठीक है। उसने पूछा है उसके मासिक व्यय में कितने रुपए की है, percentage में तो नहीं पूछा। उसकी जो नई आय है, नई वाली जो इनकम है वो इतनी है बीस हज़ार सात सौ, नई वाली जो सेविंग है वो इतनी है। निकालनी क्या है, नया खर्च। पूरी आय में से अगर हम सेविंग घटा दें तो क्या मिलेगा, नया वाला खर्च मिलेगा, घटा दीजिए आंसर मिल जाएगा। बीस हज़ार सात सौ है, बीस हज़ार सात सौ, इसमें से घटाना क्या है, उसमें अच्छा उसके मासिक व्यय में शुद्ध वृद्धि क्या है, तो इसमें आप इसको कितना घटा देंगे, 3150 आपने घटाया, मिला कितना, जीरो, यहाँ पर हो जाएगा पाँच, छः में से एक गया पाँच, और यहाँ पर नौ में दस में से तीन गया सात और एक, सत्रह पाँच सौ पचास रुपये अब उसकी क्या होने लगी है। पहले पंद्रह हज़ार रुपये उसका खर्च था, अब बढ़ गई, बढ़ करके कितना हो गया, सत्रह हज़ार पाँच सौ पचास। चेंज दिख रहा है ना इसके एक्सपेंडिचर में, खर्चे में कितना चेंज है अगर आप दिखाएं, यानी कि जो इसका चेंज है या फिर जो वृद्धि है मासिक व्यय में शुद्ध वृद्धि, वो कितनी होगी भाई, सत्रह पाँच सौ पचास माइनस के पंद्रह हजार यानी टू फाइव फाइव ज़ीरो। आंसर क्या हो गया आपका, ये वाला आंसर हो गया। एक बार फिर से रिपीट करता हूँ, थोड़ी सी कैलकुलेशन अब भी आपको दिख रही होगी पर उतनी लंबी है नहीं, जब आप करेंगे इसको शॉर्ट में कर सकते हैं, क्योंकि मैं सारे स्टेप लिख रहा हूँ तो आपको लग रहा होगा थोड़ा बहुत लेंथी। सुनिएगा क्वेश्चन को, अगर आपने समझ लिया है तो क्वेश्चन में कुछ भी भारी नहीं है। एक तो ये इनकम का कॉन्सेप्ट आपको पता होना चाहिए क्या होता है, एक्सपेंडिचर प्लस जो सेविंग है आप, इसको मैं हटा, ठीक है, नॉर्मल सी बात अब आप समझिए। उसका महीने का खर्च है पंद्रह हज़ार रुपये और उसका बीस परसेंट, उस पंद्रह हज़ार का बीस परसेंट उसकी सेविंग है। पंद्रह हज़ार का बीस परसेंट सीधा सीधा आप निकाल सकते हैं, पंद्रह हज़ार का बीस परसेंट कितना हो जाएगा, तीन हज़ार रुपये। यानी उसकी जो इनकम है अभी वो फिलहाल कितनी है, अट्ठारह हज़ार रुपये। इस अट्ठारह हज़ार में फिफ्टीन परसेंट की वृद्धि हो जाए, इस अट्ठारह हज़ार में फिफ्टीन परसेंट की वृद्धि यानी जो उसकी इनकम है वो कितनी हो जाए, बीस हज़ार सात सौ रुपये हो जाए। और उसकी जो सेविंग है, जो पुरानी सेविंग थी उससे पाँच परसेंट बढ़ जाए। पुरानी सेविंग थी तीन हज़ार रुपये, सेविंग बढ़ी कितनी, पाँच परसेंट, तीन हज़ार का पाँच परसेंट अगर आप निकालोगे कितना मिलेगा, एक सौ पचास। यानी टोटल मिला के कितना हो जाए उसकी सेविंग, जो नई वाली सेविंग है, तीन हज़ार एक सौ पचास रुपये। अब उसके खर्च में, व्यय में कितना चेंज आया, तो उसका खर्चा पहले पंद्रह हज़ार था, अभी हो रहा है सत्रह हज़ार पाँच सौ पचास का, कितना अंतर आया, दो हज़ार पाँच सौ पचास रुपये। चलिए चलते हैं अगले प्रश्न। एक संख्या 20% कम करने पर 360 हो जाती है, इसका कितना प्रतिशत बढ़ाया जाए कि संख्या 585 हो जाए। बहुत सिंपल, बहुत आसान क्वेश्चन है। यहाँ 2023 में प्रश्न पूछा गया है और लगभग आपके एग्जाम में इसी तरह के, आपने जैसे देखें percentage से संबंधित जो प्रश्न आते हैं वो इसी तरह के प्रश्न पूछे जाते हैं। आप देख भी रहे होंगे ये सारे के सारे 2023 के प्रश्न हैं और सारे हैं भी नहीं, ठीक है। तो आप देखोगे जब भी percentage, और हर बार पूछा जाता है लगभग percentage का प्रश्न आपको सारे पेपर में देखने को मिलेगा ही मिलेगा। 20% कम करने पर 360 हो जाती है, यानी कोई भी संख्या होगी 20% अगर कम कर दो तो कितनी हो जाएगी भाई, 80%, ठीक है, नहीं होगी। कोई भी संख्या 20% कम कर दो कितनी हो जाएगी, 80%। यानी जो संख्या है उस संख्या का 80% बराबर कितने के है, तीन सौ साठ के। वो संख्या वास्तव में कितनी होगी? सौ परसेंट होगी। अभी तो अस्सी परसेंट तीन सौ साठ ना, तो सौ परसेंट निकाल लीजिए इसका। सौ परसेंट कितना हो जाएगा? सौ परसेंट होगा तीन सौ साठ बटे अस्सी गुणा सौ के बीस से काटो, बीस चौक अस्सी और पच्चीस चौका सौ, चार नम छत्तीस कितना हो जाएगा? नौ पंजे पैंतालीस का पाँच, चार नौ दूनी अट्ठारह और चार, नौ दूनी अट्ठारह और चार बाईस, कितना हुआ? आ, कुछ हो गया क्या? पच्चीस नम्मा, हाँ पच्चीस नम्मा आ जाएगा ना, नंबर बढ़ाना चाहिए। पच्चीस चौका, अच्छा अच्छा बीस, अच्छा बीस पंजे, अच्छा यहाँ पे पाँच आएगा, ये मैंने यहाँ पर गलत लिख दिया ना, गुणा सौ, ठीक है। बीस बीस से काटा था, बीस चौका अस्सी और बीस पंजे सौ, और नौ पंजे कितना हो गया ये पैंतालीस हो गया, चार सौ पचास जो है आपकी संख्या आ गई। कोई संख्या थी उसका अस्सी परसेंट उसने दे रखा है कि तीन सौ साठ है, तो वो संख्या कितनी है? चार सौ पचास है संख्या, ठीक है। अब इस संख्या में कितना बढ़ा दें कि तो पिचासी, आप इस चार सौ पचास से ये संख्या कितनी बड़ी है, तो आप कहोगे जी पाँच सौ पिचासी में से, इस पाँच सौ पिचासी में से कितना माइनस कर दो, चार सौ पचास माइनस कर दो, आपको पता लग जाएगा, ठीक है। कौन सी बड़ी बात है, किससे बड़ी है? इस चार सौ पचास से। संख्या का कितना प्रतिशत बढ़ाया जाए कि संख्या पाँच सौ पिचासी हो जाए, इस संख्या में कितना बढ़ाया जाए, अंतर निकालोगे जब भी तो पता लगेगा ना। percentage में पूछा है कितने percentage बढ़ाया जाए, आप निकाल दीजिए कितना हो गया ये भाई, पाँच यहाँ पर है, आठ में से पाँच गए तो तीन, एक, एक सौ पैंतीस बटे चार सौ पचास। चूंकि percentage में पूछा है तो मल्टीप्लाई बाई हंड्रेड, यहाँ पर भी हंड्रेड कर देते हैं बराबर लिखने के लिए। जीरो से जीरो गया, पैंतालीस से काटेंगे तो तीन बार, तीन ढाई तीस परसेंट, तीस परसेंट आपका आंसर हो जाएगा। सिंपल सा प्रश्न है, ऑप्शन ए का आंसर। फिर से रिपीट करता हूँ, ध्यान से सुनना, ध्यान देना। प्रश्न में कहा गया है किसी संख्या का को 20% करने पर संख्या 360 हो जाती है। 20% कम करेंगे तो संख्या 100% से घट के 80% हो जाएगी। 80% की वैल्यू दे रखी है 360। अब 80% 360 है तो 100% निकाल लेंगे, कितना हो जाएगा 450। प्रश्न में पूछा है कि संख्या का कितना प्रतिशत बढ़ा दिया जाए कि वह संख्या बढ़ के पाँच सौ पिचासी हो जाए। अब पाँच सौ पिचासी संख्या को करना है, कैसे करेंगे ये देखेंगे कितना बढ़ाना है संख्या में। तो आपने देखा पाँच सौ पचासी में से चार सौ पचास माइनस किया, आपको मिला एक सौ पैंतीस। एक सौ पैंतीस साढ़े चार सौ से कितने परसेंट अधिक है, प्रश्न एक्चुअल में ये है, तो आप बता देंगे एक सौ पैंतीस बटे साढ़े चार सौ गुणा सौ, कितने परसेंट ठीक है, तीस परसेंट।
अगला प्रश्न, एडम ने बाली की तुलना में 20% अधिक चॉकलेट खरीदी। बाली द्वारा खरीदी गई प्रत्येक चॉकलेट की कीमत एडम द्वारा खरीदी गई प्रत्येक चॉकलेट की कीमत से 50% अधिक है। बाली द्वारा चॉकलेट पर खर्च किया गया पैसा एडम द्वारा खर्च किए गए पैसे से कितना प्रतिशत अधिक है। फिर से देखो, जब भी लैंग्वेज बड़ी होती है तो बहुत चांसेस होते हैं क्वेश्चन इजी से निकल करके मॉडरेट की तरफ चलता है। ये तो सिंपल सी बात है, फॉर्मूला भी है। क्यों है? जब आप क्वेश्चन बड़ा हो जाएगा तो भले ही वो प्रश्न आसान भी हो, आपका टाइम टेकिंग हो जाएगा, क्योंकि इस लाइन को, जैसे यहाँ पर 5-6 लाइन लिखी हुई हैं, इनको पढ़ने में आपका समय जाएगा, उन सारे डेटा को आपको एनालाइज करने में टाइम जाएगा। तो जब भी प्रश्न बड़ा आपको दिखता है तो इतना मान के चलिए वो मॉडरेट की तरफ तो ऑलरेडी है। डिफ़िकल्ट है कि नहीं ये तो डिपेंड करता है प्रश्न की भाषा पर, प्रश्न पर किस स्तर का है, लेकिन वो मॉडरेट की तरफ तो ऐसे ही है। ठीक है, जब भी हम डिसाइड करते हैं ना कि कौन सा क्वेश्चन करें कौन सा छोड़ दें, तो उनमें से ये जो क्वेश्चन आते हैं पहली बार में छोड़ने की तरफ भी होता है कि अगर आपका math बहुत अच्छा नहीं है, उतनी अच्छी तैयारी भी नहीं करी है, मेरे साथ नहीं जुड़ रहे हो, तो भी क्या होगा कि इस प्रश्न का आइडिया आपको लेना पड़ेगा कि मुझे एग्जाम में ये प्रश्न करना ही है या छोड़ देना है। बहुत सारे प्रश्न आएंगे आपके एग्जाम में जिनको छोड़ देना कई बार बेहतर होता है। ये भी उनमें से कुछ एक प्रश्न है। कैसे मैं देखते हैं, एडम और बाली, मैं ए और बी लिख देता हूँ, ये एडम है और ये बी है, बाली है। ठीक है, एडम ने बाली की तुलना में 20% अधिक चॉकलेट खरीदी। बाली की तुलना में 20% अधिक, मान लेते हैं बाली ने खरीदी 100 चॉकलेट, तो एडम ने कितनी खरीदी होंगी भाई, 120 खरीदी होंगी, सीधी सी बात है। यहाँ पर बाली द्वारा खरीदी गई प्रत्येक चॉकलेट की कीमत एडम द्वारा खरीदी गई प्रत्येक चॉकलेट की कीमत से 50% अधिक है। किससे अधिक है? एडम द्वारा खरीदी गई प्रत्येक चॉकलेट की से। ठीक है, किसकी कीमत? बाली ने जो खरीदी है, मतलब एडम ने जो खरीदी है उससे महंगी है बाली की। मान लेते हैं जो एडम की चॉकलेट है, हर चॉकलेट का मूल्य है 100 रुपये, तो बाली की चॉकलेट का मूल्य कितना हो जाएगा? 150। ये वाली लाइन पे ध्यान देना, बाली द्वारा खरीदी गई प्रत्येक चॉकलेट की कीमत एडम द्वारा खरीदी गई प्रत्येक चॉकलेट की कीमत से 50% अधिक है। अगर एडम 100 रुपये में खरीद रहा है तो बाली 150 रुपये। अब वो कह क्या रहा है? बाली द्वारा चॉकलेट पर खर्च किया गया पैसा एडम द्वारा खर्च किए गए पैसे से कितने प्रतिशत अधिक है। यानी कहने का मतलब क्या है, बाली ने ज़्यादा पैसा खर्च करा है, किससे? एडम से। कितना प्रतिशत ये आपको बताना है।
इसका पैसा निकालो इन दोनों की गुणा, इतने रुपए की चॉकलेट, इतने रुपए की चॉकलेट थी और 120 इसकी संख्या थी। मल्टीप्लाई करेंगे कितना आ जाएगा, एक दो तीन बारह यहाँ पर है ऑलरेडी, यहाँ पर कितना आ जाएगा पंद्रह, एक दो तीन। सीधी सी बात यह है, एडम ने बारह हजार रुपये लगाए चॉकलेट्स पर और जो बाली है उसने पंद्रह हजार। बात सही हो रही है ना कि बाली द्वारा चॉकलेट पर किया गया पैसा अधिक है। कितना पैसा अधिक है, तीन हजार। किससे अधिक है, बाली से, यही तो, सॉरी एडम से, ये तो बताना है। एडम द्वारा किए खर्च किए गए पैसे से कितने प्रतिशत में पूछा है, तो मल्टीप्लाई बाई हंड्रेड, तीन जीरो से तीन जीरो, तीन से काटो चार, चार से डिवाइड करो पच्चीस, आंसर कितना आ जाएगा ट्वेंटी फाइव परसेंट ऑप्शन। अब ये चीज़ को समझना, भाषा पढ़ करके ये समझना, वो कैसे आएगा, प्रैक्टिस से। तो प्रैक्टिस प्रैक्टिस एंड प्रैक्टिस, यही रूल होता है math के लिए। ऐसा कुछ नहीं है कि आप आ, यहाँ पर पॉइंट यही है कि मैथमेटिक्स और बाकी सब्जेक्ट्स में, मोस्टली सब्जेक्ट्स में यही अंतर होता है। यहाँ पर रट के काम नहीं चलता, एक नंबर चेंज पूरा क्वेश्चन चेंज। पर बीस की जगह अभी मैं दस परसेंट कर दूँ चेंज हो गया, बीस की जगह चालीस हो गया तो चेंज हो गया। इनमें से कोई भी एक डिजिट चेंज कर देंगे तो पूरा क्वेश्चन का आंसर चेंज हो जाएगा, रट नहीं सकते ना, यही अंतर है, इसलिए आपको समझना पड़ता। चलिए देखते हैं लास्ट प्रश्न आज की क्लास का। यदि चीनी की कीमत ग्यारह परसेंट कम हो जाती है तो खपत कितनी वृद्धि की जाए कि उपभोग व्यय कम न हो, उपभोग पर जो खर्च है वो कम ना हो। ये इस तरह का जो क्वेश्चन है आपको प्रॉफिट एंड लॉस में भी देखने के लिए मिलता है, बहुत सारे ये भी इस तरह का क्वेश्चन देखने के लिए मिलता है। दो हज़ार बाईस में पूछा गया है, इसलिए रखा है ताकि आप इस पैटर्न को भी समझें। एक होता है भाई ten by ten rule, ten by ten rule, दस गुणा दस कितना होता है सौ। इस रूल पर बहुत सारे क्वेश्चन आपके सॉल्व होते हैं। टेन बाई टेन एक तरह से मैं इसको टेन बाई टेन रूल कहता हूँ। इसका मतलब क्या है ये समझो। चीनी की कीमत ग्यारह परसेंट कम हो जाती है, मान लो ये कीमत है, ठीक है, ये क्वांटिटी है, क्वांटिटी, ठीक, मान लेते हैं, एज्यूम करते हैं, मान लेते हैं चीनी की कीमत दस रुपये प्रति किलो है और दस किलो चीनी की खपत है आपकी महीने की। आप एक महीने में सौ रुपये खर्च करेंगे उस पर कि नहीं करेंगे? अगर दस रुपये किलो चीनी हो, दस किलो आप खर्च कर रहे हो तो सौ रुपये आपके लग जाएंगे महीने के। तो ये क्या आ जाएगा, व्यय आ जाएगा, एक्सपेंडिचर आ जाएगा, राइट, ठीक। अब वो कह रहा है कि यदि चीनी की कीमत ग्यारह परसेंट कम हो जाए, कितनी कम हो जाए, ग्यारह परसेंट। कीमत कौन सी है, दस का ग्यारह परसेंट। देखो कैसे निकालोगे, दस का ग्यारह परसेंट, जीरो से जीरो का वैल्यू कितनी आई, वन पॉइंट वन। इतनी कीमत कम हो जाए, जो ये वाली कीमत थी ना, ये कम हो जाए, कितनी कम हो जाए, आपने देखा वन पॉइंट वन कम हो जाए, कितनी हो जाएगी, वन पॉइंट कम हो, होके एट पॉइंट नाइन।
तो कितनी चीनी उपभोग, चीनी की अब कितनी क्वांटिटी आप खरीद के लेकर के आओगे, इसकी कीमत इतनी है, तो आप कितनी क्वांटिटी खरीद के लेकर के आओगे कि ये वैल्यू सौ की सौ रहे, कि उपभोग भी है कम न हो। ऐसा नहीं है कि आप पैसा खर्च कर कम कर देना है उस पर, पैसा उतना ही खर्च कर रहे हो फिर। तो आप कहोगे साहब इसकी मल्टीप्लाई ऐसी संख्या से कर दो, आपका आंसर आ जाएगा। कैसी संख्या से, वही तो निकालना है। आठ दशमलव नौ गुणा एक्स बराबर सौ, तो एक्स का मान कितना आ जाएगा सौ बटे आठ दशमलव नौ, दशमलव हटाया जीरो बढ़ा दिया। नवासी से इसको डिवाइड करेंगे, नवासी ही करना, देखो आप साइड में लिख लीजिए क्योंकि कैलकुलेशन थोड़ी सी बड़ी है। नवासी यहाँ पर हो जाएगा ग्यारह, एक सौ दस हो गया। फिर से देखोगे आप तो कितना हो जाएगा एट्टी नाइन, यहाँ पर कोई वैल्यू आ जाएगी। तो आप देखो ग्यारह के पॉइंट में कौन सी वैल्यू आ रही है, ये वाली वैल्यू आ रही है लगभग ग्यारह दशमलव समथिंग। एक सेकेंड वैल्यू में देखते हैं, एट पॉइंट नाइन से यहाँ पर मल्टीप्लाई कर देंगे और मल्टी गुणा कितना आ जाना चाहिए आपका हंड्रेड। एट पॉइंट नाइन से एक वन थाउजेंड सौ को डिवाइड करेंगे, दशमलव हटाया जीरो लगा दिया, अस्सी का ना नवासी कितना हो गया ग्यारह बचा जीरो लगाया एक सौ दस हो गया, नवासी का ना नवासी हो जाएगा यहाँ पर। और यहाँ अगर आप देखोगे तो यहाँ पर समथिंग समथिंग कुछ वैल्यू होनी चाहिए जो कि नहीं दे रखी, यहाँ पर होनी चाहिए थी, ठीक है। तो आपका अगर आप देखते तो आंसर बन जाता ये वाला। इससे वैल्यू बढ़ा दोगे, क्यों बढ़ा दोगे भाई, जो नई वैल्यू आएगी वो इस रेशियो में आएगी, ग्यारह दशमलव वन पॉइंट समथिंग बढ़ बढ़ रही होगी। आगे सॉल्व करते हैं इसके आगे तभी आंसर मिलेगा। देखो कितना हो गया, एक यहाँ पर दस में से आठ घटाया तो कितना मिलेगा आपको दो। यहाँ पर कितना है, दशमलव ऑलरेडी लगा हुआ है, जीरो बढ़ा दो, कितनी बार जाएगा अब दो बार, ठीक है। दो नम अट्ठारह का आठ हासिल लगा एक, दो अट्ठे सोलह और एक सत्रह, ठीक है। अब अगर यहाँ पर देखें तो यहाँ पर मिलेगा दो, दस में से सात गया तो तीन, तीन सौ बीस। ये कितनी बार जाएगा, लगभग तीन बार जाएगा, जितनी वैल्यू आ जाएगी। तो आपको मिलेगा क्या वैल्यू, एक्स का मान कितना मिला यहाँ से ग्यारह दशमलव दो तीन। अगर आप देखो पहले वैल्यू इसकी कितनी थी, क्वांटिटी कितनी लग रही थी दस के जी, अब कितनी लग रही है ग्यारह दशमलव दो तीन के समथिंग लग रही है वैल्यू, ठीक है। कितने परसेंट की वृद्धि हो गई, अब दस से ग्यारह दशमलव दो तीन कितना बड़ा है, वन पॉइंट टू थ्री बड़ा है। किससे बड़ा है, दस से बड़ा है। मल्टीप्लाई बाई हंड्रेड, जीरो से जीरो गया, वैल्यू आ गई ट्वेल्व पॉइंट थ्री के आसपास। आंसर क्या हो जाएगा, ऑप्शन बी आपका आंसर होगा सेकंड वाला, ठीक है। फिर से समझो, एक बार देख लीजिए, बहुत इंपॉर्टेंट ये रूल है, इस पर बहुत सारे क्वेश्चंस आपके हैं इस तरह के। कभी भी बढ़ने घटने वाला क्वेश्चन आएगा इस तरह का आप लगा लेंगे, वो तीन चीज़ों में भी लगता है, जैसे जैसे क्वेश्चन की आप प्रैक्टिस करेंगे।
यदि चीनी की कीमत 11% कम हो जाए तो उसकी खपत में कितनी वृद्धि की जानी चाहिए कि उसका मूल्य उपभोग जो है वो कम ना हो, उसका व्यय कम ना हो। अब इसमें कई बार क्या होता है, व्यय कम हो जाए, व्यय बढ़ जाए, कितना बढ़ जाए, सब में यही आपका रूल काम करेगा। देखो कैसे, मान लेते हैं 10 किलो वो चीनी खरीदता था 10 रुपये के रेट से, वो 100 रुपये खर्च कर रहा था। अब चेंज क्या हुआ है, उसकी कीमत हो गई कितनी, कम हो गई। अब कितनी हो गई कम होकर के 8.9 हो गई। अब ये निकालना है कितनी क्वांटिटी अब यूज़ की जानी चाहिए कि खर्चा सौ ही रुपए का हो। आपने निकाला ग्यारह दशमलव दो तीन के जी क्वांटिटी यूज़ करो, अब इसकी गुणा करेंगे तो सौ ही आ जाएगा। percentage में निकालना है कितनी वृद्धि करनी है, निकाल लिया आपने वन पॉइंट टू थ्री बटे टेन, जो कि पहले थी, पहले से कितना बढ़ा दें, पहले तो दस थी, दस के जी थी, अब कितना हुआ बारह दशमलव तीन के जी। तो ये थे आपका percentage टॉपिक, percentage कंप्लीट हो गया है। नेक्स्ट क्लास से कुछ नेक्स्ट टॉपिक कोशिश करेंगे प्रॉफिट एंड लॉस करने की। तब तक के लिए धन्यवाद, शुक्रिया, जुड़े रहिए हमारे चैनल।